हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। आपके अपने यूट्यूब चैनल Rojgar with ITI में आपका स्वागत करता हूं। तो जैसा कि हम बता दें कि हम लोगों की फिटर थ्योरी की जो क्लासेस स्टार्ट हुई हैं उसमें हमारा कॉमन हैंड टूल में आज की टॉपिक है Chisel, छैनी, जिसके बारे में आप लोग सुने ही होंगे, फिटर वर्कशॉप में आप लोग इसका यूज भी करते होंगे। तो आज हम छैनी के बारे में जितना इम्पोर्टेंट है, जितना एग्जाम्स में पूछा जाता है, वो आप लोगों को पूरा डिटेल में बताने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों जो ये जब जो चीज़ें हमने लिखा है यहाँ पे, ये चीज़ें आप लोगों को बुक में भी मिल जाएगी, लेकिन हम आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट बताएंगे कैसे इसको तैयार करना है, जैसे आपके माइंड में हमेशा के लिए बना रहे, ठीक है। तो सबसे पहले हम बता दें आप लोगों को कि या आप आईटीआई के स्टूडेंट हो, या फिर आप cits entrance exam की तैयारी कर रहे हो, या फिर आप आईटीआई से रिलेटेड किसी भी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, तो उसके लिए जो हम वीडियो आपके सामने डेली बाय डेली ला रहे हैं, ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी लाभदायक होगी, क्योंकि आपको कम समय में हम ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज देने की कोशिश कर रहे हैं। तो आते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। अगर आप पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो इससे पहले हमने और भी टॉपिक के वीडियो अपलोड कर रखा है, उसको भी एक मतलब एक बार आप लोग देख लीजिए, ठीक है। आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो आज की हमारी टॉपिक है छैनी यानी Chisel. तो छैनी का यूज हम लोग किस लिए करते हैं? तो छैनी का यूज, एक छैनी हमारा एक कटिंग टूल है। जिस प्रकार हमने हेक्सा को पढ़ा था, फाइल को पढ़ा था, उस प्रकार छैनी भी हमारा क्या है, एक कटिंग टूल है। लेकिन छैनी के द्वारा हम फाइल की अपेक्षा अधिक मात्रा में धातु को क्या करते हैं, हटाते हैं, ठीक है। क्योंकि जो फाइल के द्वारा हम उसे फाइलिंग करते हैं तो हमारी पॉइंट फाइव एम एम तक की जो मेटल होता है हमारा हटता है, लेकिन इसके द्वारा हम फाइल की अपेक्षा अधिक मात्रा में धातु को हटाने के लिए हम लोग छैनी का यूज करते हैं, ठीक है। छैनी का यूज और भी विभिन्न कार्यों में करते हैं, आप लोगों को बताएंगे जितने छैनी की टॉपिकें हैं। आते हैं हम पहले इसके जो पूछा जाता क्वेश्चन है एग्जाम्स में, ये सब जितने क्वेश्चन हैं सब पॉइंट वाइज आप लोग स्टार बना के अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए, क्योंकि ये जो पॉइंट है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हर एग्जाम्स में पूछे गए हैं। तो हमारा पहला है मटेरियल में आएगा हमारा कि छैनी किस मटेरियल का बना होता है, तो हमारा हाई कार्बन स्टील का बना होता है, ठीक है। छैनी किसका बना होता है, हाई कार्बन स्टील का, इसको नोट करिए आप लोग। अगला देखिए हार्डनेस, इसकी हार्डनेस पूछता है। जैसे फाइल की हार्डनेस आप लोगों को बताए थे हम साठ से चौंसठ एच आर सी होती है। फिर उसके बाद हैमर का भी बताए थे हम उनसठ से उनचास से छप्पन एच आर सी होती है। इस प्रकार हमारी छैनी की भी हार्डनेस कितना होती है, तिरपन से उनसठ एच आर सी होती है। इसको आप लोग नोट करिए, ये हर एग्जाम से पूछा जाता है, ठीक है।
फिर एक इंपॉर्टेंट हमारा आता है कटिंग जो साइज, यानी छैनी की साइज कैसे लेते हैं। तो कटिंग एज की चौड़ाई गुणे कुल लंबाई, यानी ये जो हमारा छैनी बना हुआ है आप लोगों को, इसके बारे में हम बता दें आप लोगों को, ये जो हमारा मस हेड है, ये हमारा, इसको मशरूम हेड भी बोलते हैं क्योंकि ये 10 से 12 डिग्री के कोण पर क्या किया गया रहता है, चैम्फर किया गया रहता है। चैम्फर हम लोग साइडों से इसलिए करते हैं क्योंकि जब हम इस पर चोट मारते हैं तो हमारी चोट क्या होती है, सीधे इसके पॉइंट पे आती है, ठीक है, इसलिए इसको हम चैम्फर कर देते हैं, ठीक है। यानी जो हमारी चोट होगी सीधा पॉइंट पे उसका इफेक्ट पड़ेगा, इसलिए इसको चैम्फर कर दिया जाता है। अगर फ्लैट रहता तो हमारा छैनी का जो हम चोट मारते हैं वो चोट हमारी उतना प्रभावी नहीं होती, ठीक है। ये हमारी बॉडी हो गई। फिर उसके बाद ये हमारा कटिंग एज है, यही हमारा क्या है, कटिंग एज, ठीक है। तो पूछा बोला है साइज में कटिंग एज की चौड़ाई, यानी कटिंग एज यहाँ से यहाँ तक हमारी है तो इसकी चौड़ाई ले लेंगे, फिर उसके बाद इसकी पूरी लंबाई ले लेंगे, तो वही हमारा क्या हो जाएगा, उसकी साइज हो जाएगी, ठीक है। कटिंग एज की चौड़ाई गुणे कुल लंबाई, इसको आप लोग नोट करिए कि छैनी का साइज कैसे लेते हैं। अगला हम आते हैं कटिंग एंगल। यह छैनी कई प्रकार की होती हैं, तो सभी छैनियों का आप लोगों को क्या पूछेगा, कटिंग एंगल पूछेगा, ठीक है। तो इसमें हमारा कटिंग एंगल पूछेगा तो ये हमारा 35 से 70 डिग्री के बीच में वेरी करता है। इसी के बीच में हमारी जितनी भी छैनियाँ होंगी उनके कटिंग एंगल होंगे, ठीक है। अगर साधारणतः पूछ देगा आपको एग्जाम में कि छैनी का कटिंग एंगल कितना होता है, तो आप लोग किसको ट्रिक करेंगे, 35 डिग्री से 70 डिग्री के बीच में, ठीक है। आगे आते हैं हम लोग छैनी के प्रकार। अब छैनी के प्रकार में हम लोग देख लेते हैं, यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर छैनी का आप लोगों का यूज पूछता है, एंगल पूछता है, ठीक है। तो देखते हैं पहला हम लोग, हमारी छैनी दो प्रकार की होती है, एक ठंडी छैनी होती है और एक गर्म छैनी होती है, ठीक है। ठंडी छैनी और गर्म छैनी। तो जो हमारी ठंडी छैनी होती है ये हमारी कहाँ यूज की जाती है, ये हमारी फिटर शॉप में या फिर सीट मेटल वर्क में हम लोग ठंडी छैनी का यूज करते हैं। जैसे सीट को हम क्या करना हो, काटना हो, ठीक है, उसके लिए भी हम लोग पतली सीट है तो उसको हम छैनी की सहायता से काट भी सकते हैं। कोई सरिया हमारी हो उसको भी हम इसकी सहायता से काट सकते हैं। यानी यह साधारणतः कार्यों के लिए फिटर शॉप में हम लोग छैनी का यूज करते हैं। अगला हमारा आता है गरम छैनी। अभी इसके बारे में हम जितने टाइप है बताएंगे ठंडी छैनी के बारे में, गरम छैनी के बारे में जान लेते हैं। तो जो हमारी गरम छैनी होती है वह हम लोग फोर्जिंग शॉप में उसका यूज करते हैं, लौकारी कार्यों में, यानी गरम धातुओं पे हम लोग इसका यूज करेंगे। गरम छैनी यानी गरम धातु, कोई धातु हम फोर्जिंग शॉप में हम पहले क्या करते हैं, किसी धातु को गर्मी करते हैं, फिर उसके बाद अगर कोई छैनी की सहायता से कोई क्रिया करनी हो तो हम लोग ठंडी छैनी का यूज नहीं करेंगे, हम लोग गर्म छैनी का ही यूज करेंगे, क्योंकि जो ठंडी छैनी होती है वह पहले से ही हार्ड और टेम्पर होती है, ठीक है। ठंडी छैनी पहले से हार्ड और टेम्पर होती है, लेकिन गर्म छैनी को हार्ड और टेम्पर नहीं किया जाता। इसको आप लोग नोट करिए, भी नोटेड पॉइंट है कि गर्म छैनी को हार्ड और टेम्पर नहीं किया जाता है। क्यों नहीं किया जाता है? तो जो जाब होता है उसके साथ जो इसका पॉइंट खुद ही किया जाता है, गर्म हो जाता है, ठीक है, गर्म हो जाता है। अगर हार्ड और टेम्पर किए रहेंगे तो मुड़ जाएगा। इसलिए इसको बार बार हम पानी में जितनी बार हम चोट मारते हैं तो हमारा जो इसका पॉइंट होता है वो क्या होगा, गर्म होगा, तो उसको क्या करते हैं, पानी में डुबो देते हैं, फिर उसके बाद चोट मारते हैं, जिससे इसकी स्वयं हार्ड और टेम्परिंग हो जाती है, ठीक है। और हमारा जो कटिंग एज है वो मुड़ता भी नहीं है, यानी इसको हम लोग हार्ड और टेम्पर नहीं करते हैं। और यूज किया हुआ फोर्जिंग शॉप में। बस दो कंसेप्ट आप लोग ध्यान में रखिए और इसको नोट कर लीजिए। आगे आइए, अब आगे देखते हैं इसके कुछ type हैं। पहले आप लोग इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, क्योंकि इतना अच्छा मटेरियल आपके सामने एक जगह इकट्ठा करके नहीं मिल मिलेगा कहीं। इसका आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए, बाद में इसको नोट भी कर सकते हैं। तो ठंडी छैनी में हमारे कुछ type हैं। हमारा पहला type है flat chisel. तो अब हम आते हैं जो हमारी छैनी की जो प्रकार है उस पे आते हैं, ठीक है। तो हम देखते हैं छैनी के प्रकार में हमारा पहला है flat chisel, ठीक है। तो flat chisel जो है इसमें आप लोगों को पूछता क्या है, इसका एंगल पूछ देगा, इसकी कटिंग एज की जो चौड़ाई होती है वो पूछ देगा, छैनी की जो लंबाई होती है वो पूछ देगा, या और उसका यूज पूछ देगा। तो हमारा जो flat chisel है इसका एंगल कितना होता है, 35 से 70 डिग्री के मध्य वेरी करता है। अगला हमारा आता है कटिंग एज की चौड़ाई जो 16 से 32 एम एम, सोलह दूनी बत्तीस, यानी 16 से 32 एम एम इसका कटिंग एज की चौड़ाई होती है। और छेनी की लंबाई जो होती है 100 से 400 एम एम, यानी जितनी भी कट छेनियाँ आप लोग को दी गई है लगभग इसी सबकी लंबाई यही होती है। अगर नॉर्मल एग्जाम में पूछेगा कि छेनी की लंबाई कितनी होती है, आप लोग बताएंगे 100 से 400 एम एम। अगला हमारा आता है यूज। यह जो यूज है यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हर छेनियों का लगभग यूज ही पूछा जाता है। तो हमारा यूज क्या होता है, अगर कोई हमारी फ्लैट्स आता है उस पर हमें चिपिंग करना है, यानी अनावश्यक मटेरियल को हटाना है, तो हम लोग क्या करेंगे, इस flat chisel का यूज करेंगे, ठीक है। जो इसका क्रॉस सेक्शन देखिए आयताकार होता है और ये फ्लैट है, यानी जो इसका कटिंग एज कैसा है, फ्लैट होता है, और इसकी कटिंग एज की चौड़ाई अधिक होती है, ठीक है। इसको इसलिए इसको हम flat chisel बोलते हैं। एक एक पॉइंट इसको आप लोग नोट करिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नोट्स और पेन आप लोग साथ में लेके बैठिए ताकि जो जो यहाँ पे इम्पोर्टेंट है उसको आप लोग क्या कर सकें, नोट कर सकें, ठीक है।
आगे आइए, हमारा आता है दूसरा cross cut chisel. Cross cut chisel क्या होता है? पहला हमारा Flat chisel था, अब जो यह Chisel है यह Cross cut chisel है। यानी इसमें अंतर यह है कि इसकी जो कटिंग एज की चौड़ाई उसकी अपेक्षा क्या है, कम है, ठीक है। और इसका कटिंग एंगल पैंतीस से सत्तर डिग्री के मध्य वेरी करता है और कटिंग एज की चौड़ाई कितना यहाँ पे कम हो गई, देखिए चार से बारह एम एम हो गई। उसमें हमारी कटिंग एज की चौड़ाई सोलह से बत्तीस थी, यहाँ हमारी क्या हो गई, चार से बारह एम एम हो गई। और ये देखिए ये हमारा है Cross cut chisel, ठीक है। इसका यूज क्या होता है, इसका यूज हम लोग करते हैं, हमें अगर कोई कीवे बनाना हो या फिर कोई स्लाट बनाना हो, ठीक है, या फिर कोई ग्रूव बनाना हो, उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, क्रॉस कट छैनी का यूज करेंगे, ठीक है। यानी अधिकतर आपको ऑप्शन में यही दिख दिखेगा कि कीवे बनाने के लिए किस छैनी का यूज करेंगे, तो आप लोग इसी को प्रेफरेंस दीजिएगा, क्रॉस कट छैनी को, ठीक है। आगे आइए, हमारा Half round chisel है। Half round chisel यानी इसका जो ये जो ये जो क्रॉस है, ये देखिए जो कटिंग एज है हाफ राउंड, यानी हाफ राउंड की तरह बना होगा, आधा गोलाकार, ठीक है। इसका देखिए क्रॉस कट यानी इसका कैसा था, क्रॉस सेक्शन आयताकार की तरह था, लेकिन इसका देखिए गोलाकार इसका पॉइंट है, इसलिए इसको हम क्या बोल रहे हैं, Half round chisel बोल रहे हैं, ठीक है। और हम लोग इसका एंगल कितना होता है, पैंतीस डिग्री से पैंतालीस डिग्री के मध्य। देखिए और सबका एंगल सेम था, लेकिन इसका पैंतीस से पैंतालीस डिग्री के मध्य होता है, इसको आप लोग नोट करिए। इसके बाद इसकी कटिंग एज की चौड़ाई दो से सोलह एम एम और लंबाई भी इसकी और छेनी की अपेक्षा क्या होती है, कम होती है। जैसे उस छेनी की जो लंबाई थी सौ से चार सौ एम एम थी, तो इसकी डेढ़ सौ से ढाई सौ एम एम तक इसकी लंबाई होती है, इसको आप लोग नोट करिए। यानी इसका यूज भी आप लोग ध्यान दीजिए। तो ये हमारा जो Half round chisel होता है, इसका यूज हम लोग बनाते हैं आयली ग्रूव बनाने के लिए। किसके लिए? <coughs> आयली ग्रूव। कोई हमारा बियरिंग में जो आयली ग्रूव बनाए जाते हैं उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, Half round chisel का यूज करेंगे। क्योंकि यह एग्जाम से पूछ देता है आप लोगों को कि आयली ग्रूव बनाने के लिए हम लोग किस छेनी का उपयोग करेंगे, तो आप लोग क्या बताएंगे, Half round chisel का यूज करेंगे। और बोलेगा कीवे बनाने के लिए तो Cross cut chisel का हम लोग यूज करेंगे। अगला हमारा आता है Diamond point chisel. Diamond point यानी जो इसका एंगल होता है या डायमंड पॉइंट इसको बोल रहा है, यानी इसका एंगल साठ डिग्री होता है। कितना होता है, साठ डिग्री जो इसका एंगल होता है, यानी छेनियों के बीच में जो एंगल बनता है वो हमारा साठ डिग्री बनता है। और इसकी चौड़ाई छः से सोलह एम एम होती है। और इसका यूज हम लोग करते हैं, यूज को नोट करिए आप लोग, इसको यूज को ध्यान दीजिए। कोई हमारा अगर आयताकार ग्रूव है तो उसके कोने पर हमें क्या करना है, मटेरियल को हटाना है या फिर हमें मटेरियल को काटना है तो हम लोग क्या करेंगे, Diamond point Chisel का यूज करेंगे। उसके जो पॉइंट है उससे ही आप लोग अंदाज़ा लगा लेंगे कि हमें कोने पर अगर कोई मटेरियल हटाना है तो हम लोग Diamond point Chisel का यूज करेंगे। इसके बाद हमारा आता है गौमुख Chisel. गौमुख Chisel यानी गौ मतलब इसका जो मुख होता है वो गाय के जबड़े के समान होता है, ठीक है, इसलिए इसका नाम रखा गया है गौमुख Chisel, ठीक है। और इसका एंगल आप लोग नोट करिए, पैंतीस से सत्तर डिग्री के मध्य होता है। यह फिक्स नहीं होता, यह बदलता रहता है एंगल गौमुख Chisel का। और इसका यूज नोट करिए, यूज इंपॉर्टेंट है। तो अगर कोई हमारी सीट है और उसमें गोल सुराख करना है, कोई हमारी सीट है उसमें हमें गोल सुराख करना है तो हम लोग गौमुख Chisel का यूज करेंगे। या फिर हमें कहीं अगर वाशर निकालना हो, <coughs> क्या क्या निकालना हो, अगर हमें वाशर निकालना हो किसी सीट में से, तब पर भी हम लोग <coughs> गौमुख Chisel का यूज करेंगे, ठीक है। <coughs> अगला हमारा आता है ऑफसेट Chisel या side cut chisel. एग्जाम्स में आप लोगों को पूछेगा ऑफसेट Chisel का अन्य नाम क्या है, side cut Chisel, या फिर side cut Chisel का अन्य नाम क्या है तो ऑफसेट Chisel. इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। इसका एंगल जो होता है साठ डिग्री होता है, चौड़ाई <coughs> चौड़ाई इसकी छः एम एम होती है, ठीक है। एंगल साठ डिग्री, चौड़ाई छः एम एम। इसका यूज नोट करिए, यूज इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो यूज होता है हमारा, जो हमें आयताकार या वर्गाकार कोई ग्रूव होता है उसमें हमें खांचे काटने हो तो ऑफसेट Chisel का यूज करेंगे, या फिर हमें कोई कीवे बनाना हो तो उसके लिए भी हम लोग ऑफसेट Chisel का यूज करेंगे। अब कीवे से ये मत कंफ्यूजन होएगा कि इसका भी यूज कीवे के लिए, इसका भी यूज कीवे के लिए। तो अगर कीवे बोलेगा तो आप लोग प्रेफरेंस इसी को देंगे, क्रॉस कट छैनी को, ठीक है। अगर छैनी अगर ऑप्शन में अगर यह है तो पहले इसको ट्रिक करिएगा, उसके बाद फिर इसको प्रेफरेंस दीजिए दीजिएगा, ठीक है। अगला हमारा आता है veb Chisel, लास्ट है हमारा veb Chisel. तो इसमें लिखा गया आप लोगों को चैन ड्रिलिंग। चैन ड्रिलिंग मतलब समझ रहे हैं, मान लीजिए कोई हमारा जाब, हमारा ये जाब है, इसमें हम लोग जब होल करते हैं ड्रिल की सहायता से, हमने इसको क्या कर दिया, ड्रिल कर दिया। ड्रिलिंग करने के बाद हमें इस मटेरियल को हटाना है। अब हम यहाँ पे तो ड्रिलिंग कर नहीं सकते हैं, तो हमें जो मटेरियल जो बीच में जो बच रहा है इसको हटाने के लिए हम लोग इसका यूज करते हैं। ये इस प्रकार देखिए, यह कुछ इस प्रकार है हमारी जो ये छैनी है, तो यानी ये जो हमारा होता है इस पर हम लोग अपने मटेरियल को क्या कर, छैनी को रख कर हथौड़े से जब चोट मारते हैं तो ये जो हमारा मटेरियल कट के निकल जाता है, तो इस प्रकार हमारा कैसा मिल जाता है ये देखिए, इस प्रकार हमें ऐसा स्लॉट मिल जाता है। यानी चैन ड्रिलिंग किए रहते हैं वहाँ पे हम लोग veb chisal ka use करते हैं, ठीक है। उसके बाद यह साड़ी दी गई है जो हर कंपटीशन एग्जाम में इंपॉर्टेंट है यह साड़ी, इसको आप लोग एक बार नोट कर लीजिएगा। अभी इसको हम लोग बताएंगे ये साड़ी कैसे आई है, पहले हम इस पर डिस्कशन कर लेते हैं। यहाँ से भी बहुत क्वेश्चन बनता है एग्जाम में, ठीक है, पहले इसको हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए ये हमारा कोई जॉब है, उस पर हम लोग क्या कर रहे हैं, चिपिंग कर रहे हैं, ठीक है। ये हमारी छैनी है, ये हमारी क्या है, ये हमारी छैनी है, हम इस पर चिपिंग कर रहे हैं हथौड़े की सहायता से। तो चिपिंग करते समय इसमें कुछ एंगल भी बनते हैं और वह जो एंगल बनते हैं वह एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ठीक है। आप लोगों को एग्जाम्स में फिगर दे के पूछ देगा कि यह एंगल कौन सा है, यह एंगल कौन सा है, यह एंगल कौन सा है, या फिर यह एंगल कितना होता है। इससे जितने क्वेश्चन बनते हैं हम आप लोगों को आज बताने वाले हैं। तो पहले हम लोग चिपिंग कर रहे हैं, तो सबसे पहले हमारा जो एंगल, कौन सा एंगल बनता है, देखिए ये जो हमारी जाप की जो सर्फ, जाप की जो सतह है, यह जाप की सतह और जो हमारा ये जो कटिंग पॉइंट है, इससे हम लोग एक जब लाइन खींचते हैं, देखिए लाइन खींची गई है, यानी जाप की सतह और जो कटिंग पॉइंट है इसके बीच में हमारा देखिए एक एंगल बन रहा है। इसको हम लोग गामा से डिनोट किया गया है, नहीं अल्फा से डिनोट किया गया है इसको, ठीक है। तो इस एंगल को हम लोग बोलते हैं क्लियरेंस एंगल। कौन सा एंगल? क्लियरेंस एंगल बोलते हैं। इसको आप लोग ध्यान दीजिए। यानी जाप की सतह और छेनी का जो पॉइंट है उसके बीच में जो एंगल बनता है उसको हम लोग क्लियरेंस एंगल बोलते हैं। और यह एंगल कितना रखा जाता है? 10 डिग्री रखा जाता है क्लियरेंस एंगल। नॉर्मली पूछेगा क्लियरेंस एंगल कितना होगा तो आप लोग 10 डिग्री बताएंगे, लेकिन अलग अलग धातुओं के लिए सब ये चेंज होता रहता है। लेकिन उस तरह पूछ दे तो क्या बताएंगे, क्लियरेंस एंगल हमारा 10 डिग्री होता है। क्लियरेंस एंगल के बाद हमारा एक आता है पॉइंट एंगल। यह जो हमारा छेनी का पॉइंट है इसको ध्यान दीजिए, यह इसका एंगल कितना होता है। तो दोनों जो पॉइंट है इसको जब हम लोग आगे बढ़ाएंगे, इसके बीच में देखिए जो बीटा एंगल जो बन रहा है इसको हम लोग क्या बोलेंगे, पॉइंट एंगल। और पॉइंट एंगल हमारा कितना हुआ, मान लीजिए 60 डिग्री, ठीक है। यह यह भी फिक्स नहीं होता है, सभी छेनियों के लिए अलग अलग होगा, सभी धातु के लिए अलग अलग होगा। उसके बाद हमारा अगला कोड बनता है, देखिए यहाँ पे अगला कोड हमारा ये बन रहा है कामा, इसको हम लोग रेक कोड बोलते हैं, ठीक है। कौन सा कोड?
रेक एंगल बोलते हैं, रेक कोण यहाँ पे लिख दे रहे हैं हम, आप लोग नोट करिए, अपना नोटबुक में इसको नोट करिए। तो यह जो एंगल होता है हमारा 20 डिग्री होता है, नोट करिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो रेक कोण किसके बीच में बनता है, तो जो हमारा चिपिंग मटेरियल है, जो हमारा चिपिंग मटेरियल है और जो हमारा एक कटिंग एज है, चिपिंग मटेरियल से लंबवत रेखा खींचेंगे और जो हमारा कटिंग एज है इसके बीच में जो हमारा एंगल बनेगा वो हमारा क्या होगा, रेक कोण होगा, रेक एंगल होगा। यह 20 डिग्री रखा जाता है, पॉइंट एंगल 60 डिग्री और क्लियरेंस एंगल 10 डिग्री। और इसके साथ साथ एक हमारा और एंगल बन रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं, ये हमारा झुकाव कोण है। झुकाव कोण को ये हम लोग सेटिंग कोण भी बोलते हैं, ठीक है। यह क्या बोल सकते हैं इसको हम लोग, झुकाव कोण, ठीक है, या सेटिंग एंगल। यह जो हमारा होता है झुकाव कोण, इसको आप लोग ध्यान दीजिए, यह हमारा 40 डिग्री होता है, ठीक है। यानी जब हम छेनी का यूज कर रहे हैं तो जो हमारी जाब है और उससे जो छेनी के अक्ष से जो रेखा खींची, एक रेखा खींचेंगे, ये हमारा छेनी का अक्ष से एक रेखा खींचेंगे, जाब और छेनी के अक्ष के बीच में जो हमारा एंगल बनेगा उसी को हम लोग सेटिंग कोण बोलेंगे, ठीक है। यानी जितना एंगल था हमने आप लोगों को बता दिया। और एक बात आप लोग ध्यान रखिए कि जो हमारा रेक एंगल होता है, रेक एंगल और क्लियरेंस एंगल, यह रेक एंगल और क्लियरेंस एंगल हमेशा क्या होता है, बदलता रहता है। अगर हम क्लियरेंस एंगल को बढ़ाएंगे, क्लियरेंस एंगल को बढ़ाएंगे और रेक एंगल को कम करेंगे, जैसे जैसे क्लियरेंस एंगल बढ़ेगा रेक एंगल क्या होगा, कम होगा। इतना ध्यान दीजिए, जैसे जैसे क्लियरेंस एंगल हम बढ़ाएंगे, अगर छेनी को उठा रहे हैं तो हमारा क्या होगा, रेक एंगल कम होगा। अगर हमारा रेक एंगल बढ़ाएंगे तो क्लियरेंस एंगल कम होगा। इसमें कुछ दोष उत्पन्न होते हैं, रेक एंगल और क्लियरेंस एंगल के बीच में कुछ दोष उत्पन्न होते हैं, बता रहे हैं आप लोगों को हम। अगर हम नोट करिएगा, अगर हम क्लियरेंस एंगल बढ़ा देंगे ज़्यादा तो हमारी जो छेनी होगी सतह में गड्ढा कर देगी, सतह में क्या कर देगी, गड्ढा कर देगी। छेनी अगर हम इसी मान लीजिए यही हमारी सतह है और छेनी है, इस प्रकार हम जो छेनी को यूज कर रहे हैं, अगर छेनी का अगर क्लियरेंस, यही जो बता रहे हैं ना, इसी के बीच में जो एंगल बनता है नीचे वही हमारा क्लियरेंस एंगल है। अगर छेनी को हम लोग उठा देंगे, क्लियरेंस एंगल बढ़ा देंगे तो छेनी सतह में क्या कर देगी, गड्ढा कर देगी, ठीक है।
तो इसको नोट करिएगा कि ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में, क्लियरेंस एंगल बढ़ाने पे क्या प्रभाव पड़ता है, तो छेनी सतह में गड्ढा कर देगी। अगर हम रेक एंगल को बढ़ा दें, अगर रेक एंगल को बढ़ा दें तो क्लियरेंस एंगल कम हो गया, यानी छेनी फिसल जाएगी। दोनों नोटेड पॉइंट हैं और कंसेप्ट वाले हैं। अगर छेनी को रेक एंगल कम कर दें तो छेनी फिसल जाएगी। दो पॉइंट यहाँ से बने, यानी यह एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं, एक बढ़ेगा दूसरा घटेगा, ठीक, दूसरा घटेगा तो एक बढ़ेगा। इसको आप लोग नोट करिएगा और इसके जो एंगल हमने बताए हैं इसको भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। इसके बाद कुछ हमारे पॉइंट आते हैं। एक क्वेश्चन बनता है कि छेनी के जो ये कटिंग एज को कॉन्वेक्स क्यों बनाया जाता है, इसमें उत्तलता क्यों दी जाती है, ठीक है। तो छेनी में यह कॉन्वेक्स क्यों बनाया जाता है, तो यह इसलिए बनाया जाता है कि जब हम कोई चिपिंग करते हैं तो जो छेनी हमारी होती है वह आसानी से मतलब चिपिंग कर सकते, चल सके, ठीक है। यानी जो हमारी जो मेटल होगा उसमें फंसने से बचाता है हमें, फंसने से, यानी जो हमारी छेनी होगी उसमें फंसेगी नहीं और आसानी से क्या होगी हमारी छेनी चलेगी। और एक वजह यह भी होता है कि छेनी की जो पॉइंट होता है उसको टूटने से भी बचाता है ये क्राउनिंग करने का। ऑप्शन में कुछ भी आगे आ सकता है आप लोगों को कि छेनी को जो पॉइंट को क्राउनिंग क्यों किया जाता है, तो छेनी को धंसने से भी बचाता है और उसके और क्या होता है कि जो इसका पॉइंट को टूटने से भी बचाता है, ठीक है। ये दोनों पॉइंट थे आप लोगों को क्या थे, इंपॉर्टेंट थे, ठीक है। इसके बाद इसकी जो सारणी दी गई है इसको आप लोग ध्यान दीजिए कि विभिन्न धातुओं के लिए सबका एंगल क्या होता है, अलग अलग होता है। जैसे हमारा ये एल्युमिनियम धातु है, इसके लिए एंगल क्या है, तीस डिग्री है। पॉइंट एंगल की बात हो रही है, ये पॉइंट एंगल। एक बात और आप लोग नोट कर लीजिए, अगर हमारी धातु, अगर हमारी कोई धातु सॉफ्ट है, नोट करिए, अगर कोई धातु सॉफ्ट है तो उसके लिए जो हमारा पॉइंट एंगल कम रखा जाएगा, अगर कोई धातु हार्ड है तो पॉइंट एंगल अधिक रखा जाएगा। यह क्यों रखा जाएगा, अगर कोई धातु सॉफ्ट है पॉइंट एंगल कम रखेंगे तो पॉइंट एंगल जो होता है तो हमारी छेनी का जो पॉइंट मुड़ेगा नहीं। अगर हार्ड धातु में अगर पॉइंट एंगल कम रखेंगे तो हमारा जो पॉइंट होगा क्या होगा, मुड़ जाएगा, ठीक है। इसीलिए इसके पॉइंट को कम और ज़्यादा रखा जाता है। एल्युमिनियम धातु हमारी सॉफ्ट है, पॉइंट एंगल कम रख रहे हैं। एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन इसको कैसे निकालते हैं, इसका एक फार्मूला होता है, आप लोगों को बता दें तो इसका फार्मूला ये होता है, point angle Point angle, point angle by two plus seven. आप लोग एक नोट करिए, केवल पॉइंट एंगल याद करिए, उसको याद करने की ज़रूरत नहीं है, अभी निकल जाएगा। हम एल्युमिनियम धातु का निकाल रहे हैं, पॉइंट एंगल कितना है, तीस अपान दो प्लस सेवन, इससे हम भाग देंगे तो हमारा आ जाएगा पंद्रह प्लस सेवन, यानी हमारा कितना आ गया बाईस। देखिए आसानी से निकल गया। किए का हम है, पॉइंट एंगल में आप लोग दो से भाग दीजिए और सब में केवल सात जोड़ दीजिए, हमारा क्या निकल जाएगा, इंक्लाइनेशन एंगल जो है, ठीक है, वह आसानी से निकल जाएगा। आगे हम लोग देखते हैं, इसी को हम लोग इंक्लाइनेशन एंगल जो है, इसी को हम लोग सेटिंग कोण, झुकाव कोण बोल रहे हैं। यह कुछ अलग नहीं है, काफ़ी बच्चे इसमें कंफ्यूजन हो जाएंगे कि यह अलग से क्या हो आ गया। इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, झुकाव कोण। क्या, झुकाव कोण, यानी पॉइंट एंगल में दो से भाग देकर सात जोड़ दीजिए, हमारा आ गया झुकाव कोण। कापर है, कापर में क्या करेंगे, एंगल कितना होता है पैंतालीस। देखिए क्रम वाइज जैसे जैसे धातु हार्ड होती जा रही है हमारे एंगल बढ़ते जा रहे हैं। कापर आ गया पैंतालीस, इसका भी उस तरह निकाल लीजिएगा। ब्रास का पचास, माइल्ड स्टील पचपन, कास्ट आयरन साठ, हाई कार्बन स्टील पैंसठ, ठीक है, और high speed steel stainless steel आ जाता है तो उसका सत्तर डिग्री हो जाता है, ठीक है। इस प्रकार यह जो पॉइंट एंगल लिखा गया है यह हर एग्जाम्स में पूछा गया है, और चाहे आपका drdo isro एग्जाम कोई भी एग्जाम हो उसमें यह एंगल आप लोगों को डायरेक्टली पूछ देगा कि एल्युमिनियम धातु के लिए Chisel का कटिंग एज कितना रखते हैं, कटिंग एंगल कितना रखते हैं, इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा। इस प्रकार हमने एंगल के बारे में भी जान लिया। एक लास्ट क्वेश्चन हमारा बनता है, इसका स्पेसिफिकेशन कैसे करते हैं, यानी हमें अगर मार्केट में कोई हमें Chisel खरीदने जाना है तो हमें कौन-कौन सी बातें उसे बतानी पड़ेगी जिससे वह हमें Chisel दे सके। तो ये भी पूछ देता है कभी-कभी स्पेसिफिकेशन कैसे करते हैं। पहला हमारा पॉइंट आता है इसके टाइप को बताएंगे कि हमें कौन सा, कौन सा एंगल, कौन सा Chisel चाहिए, flat chisel चाहिए, Cross cut chisel चाहिए, हमें कौन सा Chisel चाहिए, उसके हम टाइप के बारे में बताएंगे। पहला क्या बताएंगे, टाइप के बारे में बताएंगे। टाइप के बाद उसकी लेंथ बताएंगे, कितने एम एम की लेंथ हमें चाहिए। मान लीजिए हमें कितने आता है, सौ से चार सौ होता है, हमें सौ एम एम वाला चाहिए। उसके बाद टाइप बताएं, लेंथ बताएं। टाइप में हम लोग क्या कर सकते हैं, हमें flat chisel चाहिए। क्या चाहिए, flat chisel सौ एम एम। उसके बाद हमने छन्नी की लंबाई बताई और चौड़ाई भी बताना होगा, सोलह एम एम मान लीजिए हमारी क्या हो गई, चौड़ाई हो गई Flat chisel की सोलह एम एम। उसके बाद हमारा आता है विथ ऑफ कटिंग एज, यानी चौड़ाई हो गई। उसके बाद हम बताते हैं क्रॉस सेक्शन ऑफ बॉडी, एक important question, most important question, इसको हम हमने नहीं बताया आप लोगों को कि इसका क्रॉस सेक्शन पूछ देता है कि Chisel का क्रॉस सेक्शन कैसा होता है उसकी बॉडी का। तो आप लोग नोट करिए, यह अष्टभुजाकार, यह अष्टभुजाकार या षष्ठभुजाकार होता है। क्या? षष्ठभुजाकार। यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में आता है कि छैनी के बॉडी का क्रॉस सेक्शन कैसा होता है। तो आप लोग क्या बताएंगे, अष्टभुजाकार या षष्ठभुजाकार। तो आप लोग हम बता देंगे हमें Flat chisel सौ एम एम का और इतना चौड़ाई हो गई, और इसको हेक्सागोनल बोल देंगे कि आज जो हमें चाहिए हेक्सागोनल। इस प्रकार हम छैनी का स्पेसिफिकेशन कर देंगे। तो छैनी से जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, जितना आपके एग्जाम में आ सकता है, हमने सब बता दिया। इससे बाहर आप लोगों को कुछ नहीं आएगा। और हम जो फिटर थ्योरी की जो क्लास स्टार्ट किए हैं, यह क्लास एग्जाम की दृष्टि से चल रही है और आप लोगों को कम समय में हम चाहते हैं कि आपका सिलेक्शन हो सके, इसलिए यह क्लास आप लोगों को हम डेली बाई डेली ला रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमने फिटर थ्योरी की जो पीछे क्लासेस हमने जो अपने चैनल पे डाली है उसको भी आप लोग एक बार देख लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता रहे और आप लोगों को हम आगे की वीडियो लाते रहें। तो दोस्तों मिलते हैं फिर अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।